हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टु माई यूटूब चैनल, इन्टीग्रेटेड फिजिक स्टडीज आई-पी-एस एथरे मूँ अल्ड़ेडी प्लस्टो सेकेंडर सिलाबस कम्प्लीट करी सारची एवे मूँ प्लस्ट्री सीवी सीएस ऑनलाइन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा अप्लोड करी वी जोदी भल लेगिला है ताहले लाइक कर दबो एवो सब्सक्राइब कर दबो जो वीडियोज गुड़ा मूँ अप्लोड करी वी तारा नोटिफिकेशन पाई एठी बेल आ आउनलोड मुद्यों करी परिवा पीडियोज को लास्ट रे एठी जो मूरा चैनल नेम मची याको क्लिक करी तमें एठी प्ले लिस्ट को जाई मूँ प्रती वीडियोज को यूनिट वाइज एच पर सिलाबस हो जाई की रोखेती भी तमें सर्च करी परिवा ओके थेंक्य हेलो स्टूडेंट्स आजेरो टोपिकर आमें पडिवा दो प्लांक्स क्वांटम थेयोरी ओप रेडियेशन दखा जो क्लासिकल फिजिक्स रे किचिटा इनडिक्वेसी देखा गला mostly in case of your black body radiation ताकु resolve करिवा पाइँ आमें जानिला जे रेले जीन्स थेयोरी कुटे डेवलोप करा कला जोटकी लोव फ्रिक्वेन्सी रे फिक्स साटिस्पाय कला similarly Wenz थेयोरी पुणी आगुटे डेवलोप मेंट आसीला जोटकी हाई फ्रिक्वेन्सी रे सेटिस्पाय कला किन्तु पुरा हाई रू लोव पर जान्तो फ्रिक्वेन्सी कु सेटिस्पाय करिवा बढ़िया गुटे थेयोरी दर कार थिला सो उनेश्पाय मस्या रे सांटिस्ट मेक्स प्लांक से गुटे हाइपोथेसिस नाले नोनेज़ द प्लांक's hypothesis कौन से को ले ना से इंटर्डूस को ले गोटे नुवा कॉंसेट आप रडियेशन विच इज नोन आज दो कौन्टम थेयरी आप रडियेशन और इज बेस्ट अपन दो फोलोईंग एसंप्शन्स फर्स्ट हैला इन केस आप ब्लैक बोडी रडियेशन चैंबर इज फिल्ड नोट अनली विच रडियेशन बट अल्सो विच सिंपल हार्मोनिक उस्सिलेटर्स याको आमें रिजोनेटर बहुत थेया कोही पारिवाँ having all possible frequencies. Second assumption अला है, the oscillators cannot emit or absorb energy continuously ताहले कोणना हाँ, they rather emit energy discontinuously and discreetly as an integral multiple of small unit of energy. So, integral multiple जयता हाँ अला है, the energy of oscillator will become quantized. Okay, so this small unit of energy is the h ν, हला, which is known as your quanta or photon, हला, जो थेया की, electromagnetic radiation particle nature of light पाला हाँ अला. Now, in general, the possible values of the energy of an oscillator having frequency ν, is your E equal to n h ν. एठी, n-ra value हला हुद अला हुद एपोजिटिव इंटीजर, 1, 2, 3, 4, एंटीज चला, आव एच घला, तमरा, Planck's constant जार वेला हुद वे, 6.6 into 10 to the power minus 34 joule second. हला, now, if capital N is the number of Planck's oscillator and capital E is their total energy, then energy, जोदि आमें average करिवा, average energy of your Planck's oscillator यह ही जिवो, capital E by N e बार्टा. ना, एबे गोटे जिनसा मुँँ कही रखोची, जोदि तमको Planck's quantum theory पुरा long question पड़ीची, ताहले derivation यारो पुणी E बार्टा आमको करिवा को पड़ीवा, जोटा आक्कु आमें ओच्छी. जोदि ब्रीफली लखीवा पाईको आजाईची, ताहले मुँँ दखो यठी मार्क करदीची, जेते पोर्जन तो ये मार्क चाली थीवो, से पोर्चन को तम्हें omit करी पारीवो. depending upon the type of your question, एक्जामरे को बढ़िया आस्थिवा, ओके, सो आमें इटा पूरा आटा कोडिवा, सो याक्को आबे आमें डराइब करिवा, सो आबे आमें यूज करिवा कोण Maxwell's law of molecular motion, सो यदि तम्हरो E हेगला तम्हरो energy, यहला, दन नम्बर of molecules having energy 0E, 2E up to NE are in the ratio Maxwell's law, यहला, 1 is 2, यहला, exponential to the power minus E by kt, then to the power minus 2E by kt and so on, हला, सो इव capital N0 is the number of resonators, मनें oscillators having the energy equal to 0, then number of resonators N1 having energy E, यह हेजिवा, N1 equal to N0 into exponential minus E by kt, okay, similarly, the number of resonators with energy 2E, यह हेजिवा केते, N2 equal to N0 exponential minus 2E by kt, so generally, the number of resonators with energy, suppose R E, यहार भेलो केते हैं वो, NR equal to N0 exponential minus R E by kt, यहला, यहा, यही जो k दोखो चो, यहा, होची तमड़ा Boltzman constant, यहा, यही किन्तो ओटेजिन समार्क करो, आमें यहाको लेखी परिभा, capital N equal to N0 plus N1 plus N2 up to NR and 4 series, where N is the total number of molecules that we have taken, nven, यहा, यहा, so, यहा, यहाको आमें, put करदवा corresponding values गुडा, यहा, N1, N2, M3, जो value आमें पाये चुँ, value पूट करदवा परे, यहा, N0 को आमें common आणि आस्छिला, ओके, common आणि आस्छिला, अचा, यहाँ, आमें लगेई भा, अमरो simple series formula, series solution दो 1 plus x plus x square plus x cube, एई series टा तरो formula reduce करी जाए, 1 by 1 minus x, येठी आमें x देखी पारुचु, it is the exponential of minus e by kt, येठी नुकरी आमरो formula टाह सिगला, 1 by 1 minus exponential of minus e by kt, ओके, तो ये आमें पायोगला total number of particles, second zins आवे पायबा कोना, total energy, so total energy of these oscillators or resonators, ये केते हैब, obviously it is the product of your energy and the corresponding number of oscillators, so e equal to 0 plus n0, e into n1, then 2 e into n2, 3 e into n3 and so on, r e into nr, पूनी सही कथा, येबे आमें n1, n2, n3 यारो भेली उडा, पूनी सही बढ़िया, put करदाबा, येबे x, आमें common अणि आसिवारीवा, येठी e n0 exponential minus e by kt, ये अक्को आमें common अणि आसिवा, हैला, so that, पूनी सही बढ़िया, सीरीज गोटे आसिला, हैला, येबे टिक्के सीरीजटा अलगा आची, येबे दखो, एई बढ़िया, एई डहंग वरे सीरीजटा आसिला, 1 plus 2x plus 3x square plus dot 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 rx to the power r minus 1, हैला, एई फर्मूलारे तमवरो सीरीजटा आची, यार वल्यू आसे, येटा मोने रोखिवा, 1 by 1 minus x रो whole square, हैला, so accordingly आमें याको पूट कर देला, तमवाने total number of particles पाई गोला, total energy आमें पाई गोला, hence now we can calculate the average value of your Planck's oscillator, which is e bar equal to e by n, simply येबे आमें वल्यू पूट कर देला, हैला, so that, आमरो result आसे गला गेतबे, e bar equal to e by exponential of e by kt minus 1, हैला, because according to Planck's hypothesis, येटी आमें h ν्यू कू replace कर दे पारिवा e रह, हैला, so येबे h ν्यू येटी लेखिए देला, दको येटी मोरो mark सरीगला, तमवाने येटा derivation नामोरो सरीगला, हैला, जदी ब्रीफली पचरा जाईची, तमवे एटी पूनी स्टार्ट करेवा, हैंस, average energy of Planck's oscillator, ये आसे गला, तमवारो h ν्यू बाइ exponential h ν्यू बाइ kt minus 1, ओके, now, the number of harmonic oscillators, suppose आमें गोड़े frequency range नेला, गोड़े छोट्या range gap d new रो, हैला, सो frequency range येगला, new and new plus d new, एई frequency gap बितरे, number of harmonic oscillator केते हैवा, याको आमें लेखी परिबा, n new d new, हैला, will be equal to, 8 pi new square by c cube d new, हैला, इटा अल्रड़ी एई, जो n new रो फर्मूला, आमें अल्रड़ी बाहर करी सारी चू, हैला, हैंस, the total energy per unit volume, हैला, energy per unit volume रो भेल्यू केते, it is the energy density, ओके, in this frequency range, new and new plus d new, ये आसे गला, e new d new, equal to the number, corresponding number, into the average energy, हैला, सो अबे corresponding value, अबे put कर दाबा, सो दखा, e new d new, energy density रो भेल्यू, ये बड़े आसे गला, ओके, सो याको टिक के, हमें सोजाड़ी की लेखी देले, हमारो, एई formation रे आसे गला, which is the, Planck's Radiation Law, हैला, एई लो टा, एबे frequency रहाँची, in terms of wavelength, मोद्य हमें लेखी पारिबा, replace कर देबा, frequency कुँ wavelength रे, new equal to c by lambda, पके देबा, और, एबे जोधी derivative ने जाऊचू, d new equal to minus c by lambda square d lambda, so, एबे energy density, in terms of wavelength range, lambda and lambda plus d lambda, एई बोड़ा मोद्य हमें, आमें लेखी पारिबा, याको पुणी सही बोड़ा आटी के सजाई देले, डखो, एई डोंग औरे, आसे गला, तम्मारो, Planck's Law of Radiation, in terms of your wavelength, okay, thank you,